मिडिल ईस्ट के रेगिस्तान में हमेशा गर्म हवाएं चलती रहती हैं, उथल पुथल, लड़ाई झगड़े, युद्ध चलते ही रहते हैं। उसी का एक उदाहरण आपके सामने आज पेश है। ईरान में जो घटनाक्रम हुआ आपको जानकारी है। लेकिन दोस्तों इस उठापटक के दौरान भारत ने प्रगति करना है, भारतीय कंपनियों ने आगे बढ़ना है। आपको जानकारी है ईरान और सऊदी अरब के बीच में 36 का आंकड़ा है, लेकिन भारत ईरान एवं सऊदी अरब दोनों के साथ मिलकर आगे बढ़ रहा है। सऊदी अरब में भारतीय कंपनी ने 800 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन का प्रोजेक्ट जीता है। इस पाइपलाइन के माध्यम से गैस डिस्ट्रीब्यूशन की जाएगी। हुजूर वाला गौर फरमाइए, इस प्रोजेक्ट की साइज 7,550 करोड़ है। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जनाब अली। अब जानी आपने ये पूछना चाहिए कि ये जो घटनाक्रम है, Kalpataru प्रोजेक्ट्स को ये प्रोजेक्ट मिल रहा है, इससे अरे यार देवेश हमारा मुनाफा कैसे होगा? जियोपॉलिटिक्स के घटनाक्रम को देखकर आपको तालियां पीटनी है, दुनिया भर के यूट्यूब चैनल पड़े हुए हैं, लेकिन अगर प्रॉफिट कमाना है तो महोदय एकमात्र चैनल है हमारा जो जियोपॉलिटिक्स से आपको मुनाफा कमाने में मदद करेगी। Kalpataru प्रोजेक्ट्स आप देख लीजिए, पिछले एक साल में इसने पैसा डबल किया है। मतलब भारतीय कंपनियां विदेशों में भारत का झंडा गाड़ रही हैं और उससे मुनाफा कमाने के अवसर उभर रहे हैं। Kalpataru प्रोजेक्ट्स में दोस्तों हम खरीदने बेचने की रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं, जबकि ये कंपनी अच्छी है, किंतु जब इस कंपनी पर खरीदारी के मौके बनेंगे तो निश्चित रूप से हम अपने क्लाइंट्स को रिकमेंडेशन देंगे। यदि आपको इसी प्रकार की रिकमेंडेशन हमसे समय पर चाहिए, मौका भुनाना है आपने, तो अखबार पढ़ने से मान्यवर काम ना होगा। अखबार पढ़ेंगे तो जहां पर हमारे क्लाइंट्स का 50% मुनाफा बनेगा, वहां आपका बनेगा 5-10% प्रॉफिट। यदि आपको बहुत ज्यादा कमाना है तो थोड़ा खर्च भी करना पड़ेगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरी क्लाइंट प्रो इन्वेस्टर मेंबरशिप ले लीजिएगा मान्यवर।